Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर थर्टी, तीन तारीख की है बेटा, साइंस सब्जेक्ट की है और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए, जिसमें हमारा चैप्टर चला हुआ है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। ठीक है, तो इसमें हम आज क्या जानेंगे, हमने अभी तक पढ़ लिया था बेटा कि फर्टिलाइजेशन क्या होता है, अब फर्टिलाइजेशन के टाइप्स क्या होते हैं, अब हम जानेंगे कि इसके बाद क्या होता है फर्टिलाइजेशन के। ठीक है, तो देखो, till now we have read about the fertilization and its types. Now we will know about what happen after fertilization, यानी कि क्या होता है फर्टिलाइजेशन के बाद। तो देखो, as we know that zygote is formed after the fusion of male gamete यानी कि स्पर्म एंड फीमेल गैमेट यानी कि ओवा आफ्टर फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो जाइगोट की फॉर्मेशन होती है बेटा किसके बाद, जब फ्यूजन होता है किसका, मेल गैमेट का यानी कि स्पर्म का और फीमेल गैमेट यानी कि ओवा का। ठीक है, अब उसके बाद उसका क्या होता है बेटा, डेवलपमेंट होता है। ठीक है, यानी कि उसका डेवलपमेंट किस में होता है, एम्ब्रियो में होता है, जिसको हम भ्रूण बोलते हैं बेटा हिंदी में। तो देखो, fertilization results in formation of zygote which begin to develop into an embryo. ठीक है, तो एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो का मतलब होता है बेटा गर्भ, जाइगोट का मतलब होता है, सॉरी एम्ब्रियो का मतलब होता है भ्रूण और जाइगोट का मतलब क्या होता है बेटा, युग्मनज होता है हिंदी में। तो जो फर्टिलाइजेशन होता है उसके द्वारा क्या बनता है बेटा, युग्मनज एक कोशिका बनती है, सेल बनता है, जो धीरे धीरे डेवलपमेंट हो जाता है उसका किसमें, एम्ब्रियो में यानी कि भ्रूण में। तो the zygote divide repeatedly to give rise to a ball of cells called embryo. तो जो ये जाइगोट है बेटा वो डिवाइड पे डिवाइड, डिवाइड पे डिवाइड हो होकर एक एम्ब्रियो का क्या करता है, डेवलपमेंट करता है, जिसको भ्रूण भी बोलते हैं। तो देखो यहाँ पर डिवाइड हो होकर कितनी सारी कोशिकाएं बना दी, सेल्स बना दी उसने, एक पूरी बॉल बना दी। These cells then begin to form group of group that develop into different tissues and organs of the body. This developing structure is termed as an embryo. तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा था बेटा, सबसे पहले फर्टिलाइजेशन किसका, स्पर्म का, और ये क्या है, ओवम का। दोनों से क्या हुआ बेटा, एक हमारा जाइगोट बना, युग्मनज बना, जिसके अंदर ये क्या है, न्यूक्लियाई है, जो इनके फ्यूजन हो रहा है इनका। फ्यूजन के बाद बेटा ये सेल्स डिवाइड होने लगते हैं, डिवाइड होते होते ये इतने सारे बन जाते हैं और एक किसका निर्माण करते हैं, ये एम्ब्रियो का निर्माण करते हैं। ठीक है, उसके बाद fusion of male and female gamete, ये तो बेटा यहाँ था। The embryo gets embedded in the wall of the uterus for the further development. उसके बाद बेटा ये एम्ब्रियो क्या होता है, जो यूट्रस होता है उसके वॉल में ये क्या नाम है, एक तरीके से एम्बेडेड यानी कि रोपित हो जाता है। तो यहाँ से बेटा ये क्या हुए, सेल डिवाइड होना शुरू कर देते हैं, हो होकर हो होकर ये क्या हो जाते हैं, रोपित कहाँ पर हो जाते हैं, यूट्रस के सेल में रोपित हो जाते हैं। ठीक है, the embryo continue to develop in the uterus, और ये यहीं पर ही रोपित होकर कंटिन्यू होते हैं, विकसित होते हैं। ठीक है, उसके बाद it gradually develop body parts such as hands, leg, head, eyes, ears etcetera. फिर धीरे धीरे यहीं पर बेटा क्या होता है, इसका सभी बॉडी पार्ट्स भी हमें नज़र आने लगते हैं, दिखने लगते हैं, विकसित होने लगते हैं। This stage of embryo, तो वो स्टेज एम्ब्रियो की जहाँ पर क्या होता है, in which all the body parts can be identified is called foetus. ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, उसको बोलते हैं हम गर्भ। ठीक है, फोटस। जब क्या होता है, हमें सभी बॉडी पार्ट्स जो हैं दिखने लगते हैं। तो ये डेवलपमेंट हो रहा है एम्ब्रियो का, फिर ये embedding of embryo in the uterus, तो ये यूट्रस की जो वॉल है उसके अंदर ये क्या हो गया, एम्बेडेड हो गया, यानी कि धस गया, रोपित हो गया। उसके बाद फोटस इन द यूट्रस, तो यूट्रस के अंदर फिर ये पूरा विकसित होने के बाद इस तरीके का दिखता है हमें। ओके, अब when the development of the foetus is complete, जब बेटा ये गर्भ कंप्लीट हो जाता है यानी कि नाइन मंथ के बाद, the mother gives birth to the infant, तो नवजात शिशु को क्या करती है, मदर जन्म देती है। ओके, अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखो, give two differences between a zygote and a foetus. तो देखो बेटा, जाइगोट और उसके बीच में डिफरेंस क्या लिखोगे आप, इस तरीके से करके लिख देना, one point one point two point two point, लेकिन वो पॉइंट्स क्या होंगे, तो फर्स्ट लिखोगे बेटा आप ये जाइगोट का, zygote divide repeatedly to give rise to a ball of cells called embryo. ठीक है, ये बेटा आप एम्ब्रियो के बारे में लिख रहे हो। हमें किस किस के बारे में पूछा गया है, एम्ब्रियो के बारे में पूछा गया है, जाइगोट के बारे में पूछा गया बेटा, और फोटस के बारे में पूछा गया। तो देखो यहाँ से आप लिखोगे the zygote divide repeatedly to give rise to a ball of cell called embryo. ठीक है, उसके बाद फिर ये लिखोगे दूसरा, the cells then begin to form groups that develop into different tissues organs of the body, this developing structure is term as an embryo. ये वाला आप रहने देना, ठीक है, आप ये फर्स्ट लिखना। दूसरा पॉइंट इसमें आप लिखोगे बेटा, the embryo get embedded in the wall of the uterus for the further development, ये लिखोगे आप। ओके, जाइगोट का एक तो ये, दूसरा फिर ये, तीसरा बेटा अब उसमें आप जो लिखोगे फोटस के अंदर उसमें क्या लिखोगे कि the stage of embryo in which all the body parts can be identified is called foetus. तो फर्स्ट पॉइंट इसका ये हो गया। दूसरा उसमें क्या लिखोगे बेटा, when the development of foetus is complete the mother give birth to the infant. तो आप ये दूसरा पॉइंट इसमें ये लिख दोगे। ओके, अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, इसमें ऐ-, ऐसे एग्जैक्ट कोई डिफरेंस नहीं होगा क्योंकि बेटा ये एक दूसरे से ही क्या हुए हैं, मतलब जाइगोट क्या बनता है, एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो से क्या होता है, फोटस बनता है। तो इसके लिए कोई अलग से लिखोगे तो बेटा वो नहीं होएगा एग्जैक्ट। ठीक है, आप ऐसे ही करके लिखोगे, स्टेज वाइज इसका सीक्वेंस में बन-, लिख दोगे। फिर बेटा है second question, in which female reproductive organ does the embryo get embedded. तो बेटा कहाँ पे, इन यूटेरस। तो आप क्या लिखोगे, इन यूटेरस।
ठीक है। उसके बाद ये स्पेलिंग यहाँ से देख लेना अगर आपको यहाँ समझना है तो। डिफाइन करना है एम्ब्रियो को और फोटस को। तो बेटा देखो एम्ब्रियो और फोटस क्या हमने अभी पढ़े थे। आप लिखोगे zygote divide repeatedly to give rise to a ball of cell called embryo. तो ये तो आपकी फर्स्ट एम्ब्रियो की होगी। फोटस की बेटा ये लिख दोगे the stage of embryo we in which all the body parts can be identify is called foetus. ठीक है, ये दोनों लिख दोगे। फिर नेक्स्ट है बेटा आपकी fourth, new human individual develop from a cell of called gamete. तो बेटा गैमेट से नहीं होता, वो मेल और फीमेल गैमेट जब क्या होते हैं फर्टिलाइज होते हैं तब जो बनता है जाइगोट उससे बनता है न्यू इंडिविजुअल, तो ये गलत है। फिर egg laid after fertilization is made up of single cell. तो बेटा जो एग बनता है फर्टिलाइजेशन के बाद तो वो क्या होता है, सिंगल सेल का होता है। Egg laid after fertilization is made up of single cell. तो बेटा सिंगल सेल का होता है वो। जब फर्टिलाइज हो जाता है तो उसके बाद बेटा क्या होता है, वो तो डिवाइड होने लगता है। तो इसका मतलब क्या है, ये गलत है, वो तो सिंगल सेल पहले था। A zygote is formed as a result of fertilization, तो ये बात सही है, जाइगोट क्या फॉर्म होता है फर्टिलाइजेशन के बाद। An embryo is made up of single cell, तो बेटा एम्ब्रियो जो होता है वो सिंगल सेल का होता है, तो वो सिंगल सेल का नहीं होता, सिंगल सेल के तो गैमेट्स होते हैं। ठीक है, तो क्या होगा, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आपका क्या हो गया, ये सही है, ये तीन गलत हैं। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। इस वीडियो में इतनी, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.